नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सम्यक धवन। मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक और बहुत ही अच्छी recovery की वीडियो हमारी Kayakalp Global की vitiligo recovery सीरीज़ में। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि क्या पैर के safed daag ठीक हो सकते हैं कि नहीं, तो आपके लिए स्पेशल मैं ये पैर की recovery लाया हूँ। ये recovery को कंपाइल करने में मुझे छः से नौ महीने लग गए हैं, क्योंकि बिफोर की फ़ोटो आप देखें नौ महीने पहले ली गई थी और अब जो मैं आपको आफ्टर की वीडियो दिखाऊंगा ये बहुत ही रीसेंट वीडियो है। ये ज़रूर मानना पड़ेगा कि देखिए पैरों के तलवे, हथेली, इन सब जगहों पे safed daag को ठीक करने में बहुत लंबा समय लगता है। हम लोग पेशेंट को बोल के चलते हैं कि एक से डेढ़ साल लग जाता है और वही चीज़ यहाँ पे भी हुई है। पेशेंट अभी भी ऑनगोइंग treatment में है हमारे साथ, लेकिन मैंने कुछ कमेंट्स पढ़े थे जहाँ पे वो कह रहे थे कि हमें फुट की recovery दिखाओ, हमें लेग्स की recovery दिखाओ। तो मैं एक ऑनगोइंग treatment आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यदि आपको लगता है ये recovery video देख के कॉन्फिडेंस आपको आता है, आपका मन करता है कि आप इसकी फाइनल स्टेज भी देखें, तो प्लीज़ आप कमेंट करें नेक्स्ट वीडियो, ताकि मैं इस पेशेंट से कांटेक्ट करके रखूं और इन पेशेंट के साथ बना रहूं और इनकी जो फाइनल treatment की जो फोटोग्राफ हो बेशक वो मैं घर से इनकी मंगवा लूँ एक वीडियो बनाने के लिए। तो प्लीज़ नेक्स्ट वीडियो ज़रूर कमेंट करें। आप एक बार पहले बिफोर की फ़ोटोग्राफ देख लें। पेशेंट के पैरों पे safed daag फैल चुका है। पेशेंट के safed daag इस समय स्टेबल हैं। वो कैसे पता चल रहा है स्टेबल है या स्प्रेडिंग है? आप नोटिस करेंगे कि जो मार्जिन्स हैं वो बिल्कुल सटीक हैं, कोई नए छींटे नहीं आ रहे हैं, मार्जिन टूट नहीं रहा है। इस प्रकार से देख के ही, फोटोग्राफ देख के ही डॉक्टर की टीम Kayakalp Global पे अनुमान लगा पाती है पक्का कि safed daag बढ़ रहा है, रुका हुआ है। ऑफ कोर्स फ़ोन पे हम जब सारी हिस्ट्री लेते हैं, हम उनसे पूछते हैं पेशेंट से कि क्या आपको कोई नए पैच नज़र तो नहीं आ रहे या पुराने पैच का साइज़ तो नहीं बढ़ रहा, और फ़ोटो देख के भी हमें पता चल जाता है कि आपका vitiligo जो है वो स्प्रेडिंग स्टेज में है या स्टेबल वाले स्टेज में है। अब आपको मैं दिखाऊंगा पेशेंट की आफ्टर की वीडियो, जो पेशेंट ओपीडी में आए और इनकी हमने वीडियो बनाई। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो प्ले कर लेते हैं। पहले आप नोटिस करें कि बिफोर की फ़ोटोग्राफ और आफ्टर की वीडियो में कितना ज़्यादा फ़र्क आ चुका है। पेशेंट के पैर में जो safed daag था वो भरना शुरू हो गया है, नीचे से बिंदियाँ आई छोटी-छोटी, वो बढ़ के बड़ी हो गई एकदम से और उन्होंने पूरे safed daag को अब कवर करना शुरू कर लिया है। साइड से भी safed daag सिकुड़ रहा है, अंदर से भी उसमें बिंदियाँ आ रही हैं और जो कलर बन रहा है कितना प्यारा कलर बन रहा है, बिल्कुल मैचिंग कलर बन रहा है स्किन के। आप कह ही नहीं सकते कि यहाँ safed daag था। पेशेंट का ही कलर वापस आ रहा है, ना स्किन जल रही है, ना छाले पड़ रहे हैं, ना कालापन आ रहा है। This is the art of repigmentation, this is the art of perfect repigmentation, जहाँ पे जो कलर बने कोई बोल ना सके आज से एक साल के बाद देखने के बाद आपको कि जो रंग बना है क्या यहाँ पहले कोई डिजीज़ थी क्या, ऐसा नहीं पता चल रहा है। ऑफ कोर्स अभी भी कुछ स्पॉट्स थे जो वाइट थे जो अभी पूरी तरीके से भरे नहीं हैं, लेकिन उनका कलर अगर आप नोटिस करेंगे तो वो आप नोटिस करेंगे पिंक हो चुका है, वो पिंकिश कलर के हैं, वो पूरी तरीके से वाइट नहीं है जैसे कि एक टाइम पे वो पहले थे जब पेशेंट हमारे साथ जुड़े थे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इतना बड़ा पेशेंट के वाइट पैच था जो कि अब 80% ऑलमोस्ट भर चुका है और जो कलर बना है बिल्कुल यूनिफॉर्म कलर बना है, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स की ये ट्रीटमेंट हुई है। चलिए बात करते हैं पेशेंट के बारे में, इन्होंने कैसे you know हमारे बारे में पता किया। पेशेंट जो हैं ये महाराष्ट्र से आए थे, स्पेशली स्पेशली हमसे मिलने, ट्रेन से इन्होंने टिकट कराई, महाराष्ट्र से हमको मिलने आए। हमने उनको बोला कि आप ऑनलाइन भी ट्रीटमेंट करवा सकते हो, आप क्यों इतना खर्चा कर रहे हो, आप डॉक्टर की फ़ीस पे करोगे, आप ट्रैवल में खर्चा करोगे, रहने का खर्चा करोगे। लेकिन पेशेंट क्योंकि बहुत धक्के पहले खा चुके थे, उनको विश्वास नहीं था, लेकिन उन्होंने हमारी बहुत सारे यूट्यूब की वीडियोस देखी हुई थी, तो उनकी लास्ट उम्मीद थी, लास्ट एफर्ट था कि चलिए मैं Kayakalp Global पे भी एक बार ट्राई कर लेती हूँ। इसलिए हमारे लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था कि हम इनको अच्छा रिजल्ट दें, इनको अच्छी recovery दें, अच्छी सर्विस दें, क्योंकि एक बार जब पेशेंट का you know last effort ख़त्म हो जाता है, पेशेंट की आखिरी उम्मीद ख़त्म हो जाती है, उसके बाद मैंने ऐसे कमेंट्स भी मैं पढ़ता हूँ, पेशेंट से मिलते भी जब हम हैं, तो वो बहुत ही निराशाजनक स्थिति में होते हैं और वो बहुत ज़्यादा हार मान चुके होते हैं, उनका बिल्कुल मन नहीं होता ट्रीटमेंट आगे करवाने का। और वो एक ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे आदमी बहुत ही डिजेक्टेड और रिजेक्टेड फील करता है। तो it is the doctor's duty कि वो पेशेंट को उस माइंडसेट से, उस मेंटालिटी से बाहर निकाले ताकि वो अपनी लाइफ को फिर से कॉन्फिडेंटली जी सकें। और वो हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वही डॉक्टर की, safed daag के डॉक्टर की असली कमाई वही है जहाँ पे उनका पेशेंट उस माइंडसेट से बाहर निकल सके और फिर से कॉन्फिडेंटली अपनी लाइफ को पहले की तरह जी सके, so that they can meet the old themselves once again. That is the number one priority of at least the doctors at Kayakalp Global. तो आफ्टर की वीडियो में आप देखें जो वाइट स्पॉट्स है, कलर उनका पिंकिश है, वहाँ पे भी ट्रीटमेंट चल रही है, रिपिगमेंटेशन हो रही है, नीचे से प्रोसेस चालू हो चुका है, बिंदियाँ ऊपर आई, जुड़ी, बड़ी हुई और पूरे पैर को वो कवर करती जा रही है। एक बार जब इनका ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है, बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं कि डाइट का सर क्या रोल है, आप हमें बताएं, क्या खाएं क्या ना खाएं, क्या परहेज़ करें। तो मैं अपनी हर वीडियो में बोलता हूं कि the role of diet is only five percent. मेरा स्टाफ भी जब आप उनसे बात करोगे वो भी आपको ये बोलेगा कि the role of diet is only five percent. एक बार जब ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाती है, then lifestyle modifications, lifestyle management becomes a slightly more important part. लेकिन जब तक आपका इलाज चल रहा है, मैं ये समझता हूँ मेरे मेडिकल ओपिनियन में कि ट्रीटमेंट ज़्यादा पावरफुल होने चाहिए। एक बार आप मेंटेनेंस ट्रीटमेंट प्लान पे आ जाते हैं, उसके बाद ऑफ कोर्स आपका स्लीप साइकिल, आपकी कॉन्स्टिपेशन, आपका स्ट्रेस मैनेजमेंट, आपके हार्मोन लेवल्स, आपके डाइट रिस्ट्रिक्शंस, ये तब थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। लेकिन उससे पहले मुझे ऐसा लगता है कि it is irrelevant अगर आप इन चीज़ों पे ध्यान दें कि मैं दूध पीऊँ कि नहीं, बादाम खाऊं कि नहीं, सेब खाऊं कि नहीं, नॉन वेज मिक्स करूं कि नहीं। इन चीज़ों के ऊपर कोई साइंटिफिक स्टडी नहीं हुई है। कोई भी मॉडर्न मेडिसिन में ऐसा रिसर्च आर्टिकल या रिसर्च पेपर नहीं है जो ये ठोस तरीके से बता सके कि जी ये चीज़ खाने से safed daag बढ़ता है, ये चीज़ खाने से आपको हंड्रेड परसेंट अवॉइड कर देना चाहिए, ऐसा नहीं है। ऑफकोर्स थोड़ा बहुत हो सकता है कि ऊपर नीचे हो, लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि मैंने कुछ खा लिया मैंने कुछ कर लिया, मैं कुछ छोड़ दूं जिससे मैं जल्दी ठीक हो जाऊं, तो ऐसा नहीं है, राइट। इतना डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं है। गाइस ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको ये सीखने को मिला हो कि सही टाइम पे यदि जुड़ जाएं अच्छे डॉक्टर के साथ तो किस प्रकार की recovery नौ महीने से एक साल में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। recovery आती किस तरीके से है वो भी हमने देखा इस पेशेंट में कि कैसे नीचे से बिग बिग स्पॉट्स आ रहे हैं, पहले छोटे फिर धीरे धीरे बड़े हुए, ज्वाइन कर लिए, अब वो रंग बना रहे हैं। Colour of the white spot has turn to pink, which is a very good sign, which is a healthy sign. हमने ये सीखा कि मेंटेनेंस प्लान पे the role of lifestyle is slightly more, लेकिन ट्रीटमेंट के दौरान लाइफस्टाइल और डाइट रिस्ट्रिक्शंस का इतना स्ट्रिक्ट रोल ज़रूरी नहीं है। हमने ये भी सीखा कि घर बैठे बैठे भी हम इलाज करवा सकते हैं, कैसे हम घर पे ही पता लगा पाते हैं कि डिजीज़ स्प्रेडिंग है या स्टेबल है। अगर आप हमसे इलाज लेना चाहते हैं तो दोनों नंबर आपके पास स्क्रीन पे हैं, एक कॉलिंग का नंबर है, एक व्हाट्सएप का नंबर है। आप व्हाट्सएप पे हाई भेज के अपनी ऐसी ही फ़ोटोग्राफ हमें जमा करवा सकते हैं। फिर एक पूरा प्रोसेस शुरू होता है जहाँ पे कि आपके साथ एक हेल्थ एडवाइज़र जुड़ता है, वो आपसे कॉल करता है, पूछता है कि आपके आपने पहले क्या ट्रीटमेंट लिया, अभी क्या ट्रीटमेंट ले रहे हैं, कोई एलर्जीज तो नहीं है, इस समय क्या इलाज चल रहा है, कोई past medical history, family history, घर में किसी और को तो नहीं है, बीपी शुगर थायराइड की प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ये सारा एक मेडिकल क्वेश्चनियर आपको दिया जाता है, वो आपसे पूछा जाता है। उसके बाद फाइल जो है वो आगे मूव करती है डिपार्टमेंट में, जहाँ पे आयुर्वेदिक डॉक्टर्स भी फाइल अंडरस्टैंड करते हैं, एलोपैथी डॉक्टर भी फाइल को पढ़ते हैं। फिर जाके आपको फाइनल एक कॉल आता है हमारे साइड से, जहाँ पे हम आपको पूरा अपना प्लान एक्सप्लेन करते हैं। फिर यदि आप हमसे जुड़ना चाहें या नहीं, वो आपकी मर्जी है। गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट भी देखना चाहते हैं तो। मेरा नाम था डॉक्टर सम्यक धवन, मैं एक एमबीबीएस डॉक्टर हूँ Kayakalp Global पे। धन्यवाद।